अगर आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हैं तो यकीनन आप short selling को जानते होंगे कि short selling है क्या। लेकिन क्या कभी आपने ये सोचा है कि short selling का मैकेनिज्म क्या है, इसके बैक एंड पे वर्किंग क्या हो रही होती है, किस तरह आप कोई भी स्पेसिफिक एसेट सेल करते हैं, चाहे वो बिटकॉइन हो, इथेरियम हो या कोई और क्रिप्टो करेंसी, और प्रॉफिट जनरेट करते हैं। वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको इन्हीं सब क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि अगर तो आप मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहते हैं कि short selling हलाल है या हराम है, या इन जनरल फ्यूचर्स ट्रेडिंग हलाल है या हराम है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं और मैं अपनी कम्युनिटी के लिए इस पे भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा ताकि आपको क्लैरिफिकेशन मिल जाए कि क्या फ्यूचर्स ट्रेडिंग हराम है या हलाल है। अब short selling का मैकेनिज्म कुछ इस तरह से वर्क करता है कि आप ब्रोकर के पास जाते हैं, चाहे वो बाइनांस हो या कोई और ब्रोकर जो कि आप इस्तेमाल करते हो। अगर तो आपको नहीं पता कि ब्रोकर क्या होता है, मैं जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ। ब्रोकर बोलते हैं कोई भी वो थर्ड पार्टी जिसकी हेल्प से आप क्रिप्टो करेंसी बाय या सेल करते हैं, और क्रिप्टो करेंसी बाय या सेल करवाने की वो आपसे फ़ी चार्ज करते हैं जो कि एक्सचेंज फ़ी कहलाती है। और बाइनांस या कोई और एक्सचेंज हो तो उनकी मुख्तलिफ एक्सचेंज फ़ीस होती हैं, डिपेंड करता है कि वो क्या आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। अब आप एक ब्रोकर फॉर एग्जांपल बाइनांस के पास गए और आपने एक बिटकॉइन शॉर्ट सेल कर दिया। इसका मतलब क्या है, आपने बाइनांस एक्सचेंज से एक बिटकॉइन लिया और उसको सेल कर दिया, और हम फ़र्ज़ करते हैं कि इस वक्त बिटकॉइन की प्राइस थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर चल रही है। अब सेल करने के बाद आप अब वेट करेंगे कि कब प्राइस और नीचे जाएगी। हम एक और हाइपोथेटिकल प्राइस ले लेते हैं कि अब बिटकॉइन थर्टी थाउजेंड डॉलर पे आ गया है, यानी आपने जो बिटकॉइन थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर पे सेल किया, अब आप उसको रीबाय कर रहे हैं कितने पे, थर्टी थाउजेंड डॉलर पे। तो इसका मतलब ये कि जो दरमियान का फाइव थाउजेंड डॉलर्स है वो आपका प्रॉफिट है। इन सिंपलेस्ट टर्म्स इसी को short selling कहते हैं कि आप एक ब्रोकर के पास जाते हैं, आप ब्रोकर से कोई भी स्पेसिफिक एसेट लेते हैं, उस एसेट को आप मार्केट में सेल कर देते हैं और उसको आप चीप प्राइस पे बाय करते हैं, और जो सेलिंग प्राइस और दोबारा से बाइंग प्राइस का डिफरेंस है वो आपका प्रॉफिट होता है। मैं आपको एक और एग्जांपल बताता हूँ ताकि आपको फर्दर क्लैरिफिकेशन हो जाए। इस पर्टिकुलर केस में हम इथेरियम की एग्जांपल लेते हैं। फर्ज करें इथेरियम की प्राइस टू थाउजेंड डॉलर्स चल रही है और आप इथेरियम को वन एक्स लेवरेज पे शॉर्ट कर देते हैं। अब इथेरियम फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर्स पे आ जाता है, तो आप इथेरियम की जो शॉर्ट पोजीशन है अपनी वो क्लोज कर देंगे। अब इससे होगा क्या कि आपने जो सेल किया था अब दोबारा आपकी पोजीशन क्लोज करने की वजह से वो फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर्स पे बाय हो जाएगा। यानी आपने सेल किया टू थाउजेंड डॉलर पे और आप उसको रीबाय कर रहे हैं फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर्स पे, तो जो इन दोनों प्राइसेस के दरमियान का डिफरेंस है जो कि फाइव हंड्रेड डॉलर्स का आ रहा है वो आपका प्रॉफिट होगा। आज की वीडियो में मैंने आपको सिंपलेस्ट टर्म्स में एक्सप्लेन कर दी है कि short selling क्या होती है, किस तरह काम करती है और किस तरह आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। अब ये सही है या गलत है ये एक अलग बहस है, और अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर एक वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में अपने फ्री Telegram Group का लिंक भी प्रोवाइड किया है, जिसको ज्वाइन करके आप मार्केट की अपडेट्स और सिग्नल्स हासिल कर सकते हैं। मैं अपनी कम्युनिटी से यानी आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दिया करें कि मैं किन टॉपिक्स पे वीडियो बनाऊं, किन टॉपिक्स को कवर करूं, क्योंकि बहुत वास्ट फील्ड है, बहुत से टॉपिक्स हैं। मैं चाहूँगा कि मैं उन्हीं टॉपिक्स को कवर करूं जिनसे आपको फ़ायदा पहुंच सके। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।